अस्सलाम वालेकुम my dear friend, कैसे हैं आप? आज फिर हाजिर हूँ cryptocurrency यानी कि बीटीसी ethereum के वीकली एनालिसिस के साथ। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जिस तरीके से बताया था कि मार्केट जो है वो ड्रॉप होने के लिए तैयार है और मार्केट के अंदर कुछ ब्लड बाथिंग हो सकती है। इसको उस तरीके से ब्लड बाथिंग तो नहीं कह सकते कि गिरती जाए गिरती जाए गिरती जाए, लेकिन मार्केट बहुत बुरे तरीके से मार्केट नीचे आई है और मार्केट के आगे ये ये वही चीज़ है, मार्केट साइन दे रही है कि मैं जाने लगी हूँ, और लेकिन सेलर को निकाल भी रही है और बायर को एंटर भी करे, तो it's a market trap. तो आने वाला हफ्ते में बीटीसी, crypto, ethereum कैसे मूव करेगा, सारी बातों का जवाब जानने के लिए पूरी वीडियो एंड तक देखिएगा। इसमें मैं आपके साथ आ, कुछ फंडामेंटल, कुछ टेक्निकल पॉइंट्स शेयर करूंगा crypto करेंसीज के हवाले से, तो वीडियो पूरी एंड तक देखिएगा। सो जी स्टार्ट करते हैं आज के weekly analysis. My name is Nawaz and welcome to Forexustaad.com. चलिए जी, सबसे पहले तो हम आप आते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। कंप्यूटर स्क्रीन पर देखते हैं कि आज आ, crypto किस तरफ जा रही है। आज भी एक बेरिश कैंडल है, पिछले पूरे वीक की में ही आ, मेरे ख्याल से एक बेरिश मोमेंटम जारी है। अगर आप वीकली कैंडल को देखते हैं तो वीकली कैंडल भी एक फुल बियर कैंडल है और आ, अगर मंथ की बात की जाए तो मंथ भी एक बेरिश मंथ ही कंसीडर किया जाएगा। और आज तेईस तारीख हो गई है जब मैं ये वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ, बना रहा हूँ ये वीडियो तेईस सितंबर। तो मार्केट के अंदर आपको एक बेरिश मोमेंटम दिखाई दे रहा है और जो कि कंटिन्यू है, अभी मार्केट नीचे जा रही है। ठीक है जी, अगर हम बात करें बारह हज़ार की, जो लेवल मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि वार्निंग दी थी कि खबरदार मार्केट से दूर रहें, बाय ना करें वगैरह वगैरह वगैरह, तो वो चीज़ आपको नज़र आ रही है कि मार्केट नीचे जा रही है, लेकिन उस तरीके से ब्लड बाथिंग इसको नहीं कह सकते हम, वो अभी स्टार्ट नहीं हुई, हो जानी चाहिए थी। अच्छा, क्यों नहीं स्टार्ट हुई उसका रीजन मैं इंशाल्लाह आपको साथ शेयर कर देता हूं। अच्छा, सबसे पहले आप देखें कि ये वीक एक बेरिश वीक ही है, बट उस तरीके से वो अभी तक वो बेरिश मोमेंटम नहीं बन सका। लेकिन अगर आप थोड़ा सा इसको देखें तो है ये टोटल बेरिश मोमेंटम ही, ठीक है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह अगर कॉइन मार्केट कैप के अंदर आते हैं तो ट्रेंडिंग कॉइन इस टाइम बिट bitcoin कर रहा है, बीटीसी ट्रेंडिंग कॉइन कर रहा है, एक्सआरपी कर रहा है, ethereum कर रहा है। ये तीन कॉइन मेजर कॉइन है और ये तीनों ही ट्रेंडिंग कर रहे हैं इस टाइम, ठीक है।
उसके बावजूद BTC अपना जो है वो सात दिनों के अंदर चार परसेंट पाँच परसेंट गिरा है। ethereum बारह परसेंट गिर चुका है। जबकि अगर हम बात करें XRP की तो XRP ने एक एक्सेप्शनल मूव दी है, 48% बुलिश मूव किया। हालांकि मैं इस पेयर से या इस कॉइन से बड़ी नफरत करता हूं XRP के साथ, लेकिन look look at the beauty, पचास परसेंट गेन कर लिया है इसने एक ही एक केवल वीक में। जब भी हमें कहा जाता है कि यार हर पेयर की एक अलग अलग मूव होनी चाहिए, तो ये XRP ने ये साबित किया है कि XRP की एक अलग तरीके से मूव चल रही है यहाँ पे, और आपको वो नज़र भी आ रही है कि XRP ने BTC के साथ मूव नहीं किया। BTC तो गिर रहा है लेकिन XRP चढ़ रहा है। ये बहुत अच्छी बात है और it's a very good sign. इसके अलावा कौन सा कॉइन है जी, डोज कॉइन चढ़ रहा है और डोज कॉइन ने इतना ज़्यादा तो नहीं, दो तीन परसेंट ये भी ऊपर गया है। बाकी सारी मार्केट यूनिस्वैप है, आ, ये दो परसेंट ऊपर गया है और बाकी सारे कॉइन जो है ना वो ऑलमोस्ट वो रेडी हैं। लेकिन ये बड़ी अच्छी बात है, ये बहुत अच्छी बात है कि BTC गिर रहा है और कुछ कॉइन हैं जो बुलिश मूव दे रहे हैं, ये एक अच्छी बात है। पहले ये होता था कि BTC गिरता था तो सारे कॉइन गिरना शुरू हो जाते थे, it's very bad and मैं उसकी वजह से काफ़ी परेशान भी रहता था। और क्योंकि मैं ये कहता था कि ये मार्केट नहीं है, ये ट्रेड करने वाली मार्केट नहीं है, ये बकवास है। जब हर पेयर एक इंडिविजुअल है, हर टोकन एक इंडिविजुअल हैसियत रखता है, हर जो है वो करेंसी crypto की वो एक इंडिविजुअल है, तो फिर BTC के साथ BTC गिर रहा है तो सारे गिर रहे हैं, ये गलत बात है। तो वो कुछ हमें चेंज नजर आया है, XRP ने वो दिखाया एक्सेप्शनल केस। एनीवे BTC के ऊपर डिस्कस करते हैं कि BTC में आने वाले हफ्ते में मूव कैसे रहेगी, जो अभी इंशाल्लाह चौबीस तारीख से स्टार्ट हो रहा है हमारा एक नया वीक। अच्छा जी, यहाँ पे हमें एक चीज़ तो क्लियर नजर आ रही है कि ये एक बेरिश मोमेंटम है। बाईस हज़ार से बाईस हज़ार पाँच सौ जो हमने सेल किया हुआ है उसका टीपी अभी अठारह हज़ार पे हमारा टीपी वन था, वो तो हिट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन still I am in sell, मैंने मैं सेल पोजीशन पे ही हूँ। इसकी वजह क्या है, उसकी वजह मैं आपको दिखाता हूँ ज़रा सा। ये ये फंडामेंटल फैक्ट आपको कोई नहीं गाइड करेगा जो मैं आपको बताने वाला हूँ। ये देखें, ये डॉलर इंडेक्स, डॉलर इंडेक्स की आज की भी अगर मूव देखें तो 111 से डायरेक्टली 112 पे चला गया। अगर डॉलर इंडेक्स इतना मजबूत हो रहा है तो BTC ना चाहते हुए भी गिरेगा भाई। और अगर डॉलर इंडेक्स की अगर आप मूव देखो एक वीक की, तो एक वीक में, पिछले एक वीक में 109 से 112 पे गया है डॉलर इंडेक्स। तो जाहिर है अगर डॉलर इंडेक्स ने ऊपर जाना है तो BTC ने भी ऑटोमेटिकली नीचे आना ही है, और BTC कम अभी नीचे आया। अभी मेरे मेरे अंदाजे के मुताबिक इसको और गिरना चाहिए, इसको कम से कम सत्रह हजार का लो लगा देना चाहिए था अभी तक। लेकिन आज जुमा है, कल हफ्ता है और इतवार, तीन दिन के अंदर अंदर इसकी जो क्लोजिंग है, मुझे जो नज़र आ रहा है संडे को होगी क्लोजिंग, और वो अठारह हज़ार के करीब करीब होगी, अठारह हज़ार सत्रह हज़ार के करीब होगी। और अगर इसकी क्लोजिंग जो है, अगर आप वीकली कैंडल चेक करें तो उस तरीके से उतनी बड़ी बेरिश कैंडल नहीं जितनी लास्ट वीक थी। तो ये अभी छोटी सी बेरिश कैंडल है। तो इसकी क्या, मैं जो क्लोजिंग है वो अपने रेड एरिया में देख रहा हूँ। ये देखें ज़रा, ये है मेरा रेड एरिया, और रेड एरिया कहाँ तक है? सत्रह हजार पाँच सौ, यानी कि अठारह हजार से नीचे नीचे। तो इस वीक में मार्केट को अभी और गिरना चाहिए, और अभी दो दिन है भाई, ये गिरेगी। सो BTC के अंदर आपने नंबर वन क्लियर है कि अभी बायर नहीं बनना, और जो हमने टोकन्स और कॉइन की शॉपिंग करनी है वो भी अभी फिलहाल हम ना करें, वो ज़्यादा बेहतर है। क्योंकि आ, मेरा दिल है कि मुझे लग रहा है, मेरे एनालिसिस ये है, मेरे सेंटीमेंट ये कहते हैं कि ये बारह हज़ार तक गिरेगा, बारह हज़ार पाँच सौ तक का एक लो लगाना है। और मैंने आपको कहा था कि आपने पेंडिंग ऑर्डर रखने हैं, ऐसा नहीं है कि मार्केट आपको चांस देगी कि बारह हज़ार पे आ गई अच्छा बाय कर लो। नो, मार्केट आएगी एक यहाँ पे स्पाइक लगाएगी और वापस ऊपर चली जाएगी, ठीक है। तो ये आपने अपने माइंड में रखना है, कीप इन your mind, ठीक है जी। अच्छा जी, अब हम बात कर लेते हैं एच फोर की। सो एच फोर में ये अपने सपोर्ट मुकाम को टच कर रही है, और एच फोर में ये देखें बड़ी अच्छी कैंडल बनी थी, उसने जाने से पहले बता दिया था ये है एक डोजी कैंडल, और मार्केट ने अच्छा खासा मूव दिया। और अभी और इसलिए और ये जो दो कैंडल्स हैं लास्ट, अगर आप चार आठ घंटे की मूव चेक करें तो ये दोनों कैंडल्स बता रही हैं कि मार्केट ने अभी और जाना है और मार्केट अट्ठारह हजार चार सौ तक गिर सकती है आज के दिन में। So that is very wonderful thing कि मार्केट हमें बता रही है कि मैं कहाँ पे जाने वाली हूँ। और एच वन की बात करें तो एच वन में भी हमें साफ साफ मार्केट गिरती हुई नज़र आ रही है। एनी हम ethereum को चेक करते हैं। ethereum ने लास्ट मंथ में और uh, ये देखा ethereum में भी मेरा पेंडिंग ऑर्डर है तकरीबन सात आठ सौ से, तो वो वो भी हिट नहीं हुआ। और ethereum दो वीक से बड़े ज़बरदस्त तरीके से गिर रहा है, दो मंथ से। इसका हाई दो हज़ार पे लगा था और अभी ये बारह हज़ार के लो पे खड़ा है, तो कोई इशू नहीं है, आने दें इसको नीचे। अभी ethereum और गिरेगा इंशाल्लाह। और आपका जो पहला एंडिंग पेंडिंग ऑर्डर है वो एक हज़ार पे होना चाहिए। वन थाउजेंड से ethereum कुछ बाय कर लेना, कुछ ग्यारह सौ से एक हज़ार पाँच सौ से या नौ सौ पचास से आप कुछ ethereum बाय कर लेना और बाकी नीचे आने देना। नीचे जो मेरा मैं चाहता हूँ साढ़े पाँच सौ सात सौ तक आए तो वहाँ तक वेट कर लेना। अगर डेली की बात की जाए तो डेली में इतना नहीं गिरा आज के दिन में जितना उसको गिरना चाहिए था। लेकिन अगर मैं आपको एक एरिया दे दूं मार्केट का, ethereum का स्पेशली, तो वो ये एरिया है जहाँ पे मैं आपको कुछ शॉपिंग करने का कह रहा हूँ। वो ग्यारह सौ से लेके नौ सौ पचास का एरिया, यहाँ पे आप कुछ शॉपिंग अपनी कर सकते हैं। इसको मैं थोड़ा सा कलर इसका चेंज करूंगा, थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट करूंगा ताकि आपको नज़र आ सके ये एरिया। तो इस एरिया में मार्केट हमें जाती हुई दिख रही है और जाना चाहिए मार्केट को, ठीक है। जब ये जाएगी तो हम कुछ शॉपिंग करेंगे।
मज़ीद बाइंग करेंगे और हम ये चाहेंगे, और ये ऐसा कोई नया एरिया नहीं है। ये देखें मार्केट 2021 में इस एरिया में फ्लोटिंग कर चुकी है और जिस एरिया में अभी मार्केट फ्लोटिंग कर रही है 2021 में मार्केट इस एरिया में फ्लोटिंग कर चुकी है और काफ़ी अरसा यहाँ पे मार्केट प्रोफाइल बिल्ड हो चुकी है। और तो ये एक नया एरिया नहीं है, लेकिन जो मैंने अभी सपोर्ट ये जो सपोर्ट एरिया डिफाइन किया है, इसको मार्केट को टेस्ट करना चाहिए और इसको टेस्ट करेगी। और मैंने बड़ा एक अच्छा खासा बड़ा सपोर्ट एरिया आपके लिए रखा है, सो ग्यारह हज़ार से 950 तक का एरिया, तो इसको ये हमारी एक अच्छी खासी सपोर्ट लाइन है। उसके बाद 450 वाला एरिया है विच इज़ माई फेवरेट. और ये मैं काफ़ी अरसे से रोला डाल रहा हूँ कि यार नोटों के बैग तैयार कर लो, यूएसडीटी रखो अपने पास, हमने बाइंग करनी है। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मेरे कुछ दोस्तों ने स्क्रीनशॉट सेंड किए हैं मुझे, किसी ने 2000 रखा है, किसी ने 5000 रखा है, किसी ने 10000 डॉलर रखा है कि रहील भाई जब आप बोलोगे उसी टाइम हम ethereum परचेज कर लेंगे। सो, एक रूल याद रखें, मार्केट में इतना सा पोर्शन है 10% बाय, इतना सा पोर्शन है 10% सेल, और इतना बड़ा पोर्शन है 80% का वेट का। तो इंतजार इंतजार इंतजार, इंतजार, वो कहते हैं सब्र का फल मीठा होता है, तो ये वही सब्र है। अगर वो मान लो आपने जल्दबाजी में आकर 1600 से ethereum बाय कर लिया होता, 1800 से बाय कर लिया होता, 1500 से बाय कर लिया होता, तो अभी तक तो आप लॉस में होते। और मेरे काफी ज्यादा दोस्त काफी अरसा मेरे से नाराज भी रहे, यार तुमने बोला था कि यार ethereum बाय कर लो तो अभी तो हम रख के बैठे हुए हैं। तो भाई सब्र करो ना, अगर प्रॉफिट अर्न करना है तो सब्र करना सीखो। अगर अदरवाइज आप अर्ली बाइंग या अर्ली सेलिंग कर लेंगे तो फिर उसके बाद फायदा नहीं है। So that is very good area. 1000 के अराउंड अबाउट ethereum आता है, कुछ शॉपिंग कर लेना। कुछ कुछ क्या मतलब है, 25% 30% of your account balance. For example आपके पास 1000 डॉलर की इक्विटी है और उससे शॉपिंग करना चाहते हैं तो 300 डॉलर बाय कर लो आप, 300 से 400 के दरमियान दरमियान आप ethereum बाय कर लो और बाकी रूम छोड़ दो, 80% का या 60% का रूम छोड़ दो कि मार्केट अगर अल्लाह ना करे और गिरती है, अल्लाह करे गिरे और, तो हम नीचे से परचेजिंग करेंगे। तो ये ये वो रूम है आपने रखना है अपने पास। अच्छा, अगर मैं मैं ट्रेंडिंग कॉइन की बात कर रहा था तो ये देखें, ये बड़ी अच्छी बात है, बीटीसी ट्रेंड कर रहा है, एक्सआरपी तो ट्रेंड करना ही चाहिए और ethereum ट्रेंड कर रहा है। अच्छा, एक्सआरपी के हवाले से बात करता हूं कि मुझे कल भी नफरत थी इससे, आज भी नफरत है। अगर इसने 50% का गेन दिया तो अब बाय करने का तो टाइम ही नहीं है, अब ना बाय कीजिएगा। एक्सआरपी हरगिज बाय ना कीजिएगा। माय कॉइन में एक्सआरपी शायद हो, क्योंकि मेरे कॉइन में मैंने एक्सआरपी रखा ही नहीं हुआ शायद। लूना है और शिबा है, नहीं एक्सआरपी नहीं है। एक्सआरपी होगा crypto करेंसीज में, ये शायद वो भी है, है। ये देखें नहीं, अगर उसने दो मई 2022 से लेके सितंबर में आके कोई गेन दिया भी है तो इट्स नथिंग ना, कुछ भी नहीं है, इसको कोई, इसकी कोई अहमियत नहीं है। और ये वो कॉइन है जो मैं एक एक दो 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 डॉलर का भी लोगों को बाय करते हुए देखा हुआ है। और देखें आज ये चौंतीस सेंट से उठ के ये फोर्टी नाइन सेंट का हुआ, तो लोग बड़ी धूम मचा रहे हैं। और अगर आपने यहाँ से बाइंग की, यहाँ से बाइंग की, यहाँ की से बाइंग की तो आप लॉस में जाओगे। So my dear friend, the thing is कि एक्सआरपी बाइंग का टाइम नहीं है। एक्सआरपी को मैंने पहले भी बताया था कि ट्वेंटी सेंट से या थर्टी सेंट से बिलो बिलो बाय करना है, इसको नहीं बाय कर सकते हम। इसके अलावा कोई और कॉइन देख लेते हैं, जिस तरह के B M B, B M B मरा है तो प्रॉफिट में, क्योंकि हमने दो सौ डॉलर से बाय किया हुआ था, इस टाइम दो सौ तिहत्तर डॉलर में चल रहा था, अच्छी बात है। ईलन नहीं बाय कर सकते, ये भी बाय नहीं कर सकते। हाँ ये अच्छा एक पुल बैक इसने दिया, बट बाइंग नहीं कर सकते इसकी भी। आ, बाकी तो सारे कॉइन मरे हुए हैं। यहाँ पे देख लेते हैं एलटीसी। अच्छा एलटीसी मैंने बाय किया था बीस डॉलर का और दो सौ डॉलर तक भी गया है ये, यहाँ तक दो सौ डॉलर। मैंने सेल नहीं किया, मेरे पास एक ही पड़ा हुआ है, बड़े अरसे से पड़ा हुआ है, लेकिन मैंने सेल नहीं किया, मैंने कहा पड़ा रहने दो। और अब देखो कितना नीचे आ गया, खैर देख लेंगे। आडा कॉइन की बात की जाए तो आडा कॉइन मरा हुआ है जी, आडा कॉइन बिल्कुल भी ऊपर नहीं आ रहा, लेकिन आडा कॉइन जो है ना, मैंने ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव से बाय करने का कहा था, लेकिन थ्री फाइव पे तो नहीं आया मार्केट अभी, लेकिन अपने उसी एरिया में जलील हो रहा है, इसको भूल जाओ अभी फिलहाल, बाइंग नहीं करनी इसकी। इसके अलावा डॉट कॉइन है, डोज कॉइन तो जहाँ से हमने बाय का कहा था ऑलमोस्ट वहीं पे वहीं है, तो इसको अभी मज़ीद अगर बाइंग करनी है तो इस लेवल से हम करेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव से, ओके। तो इसका पेंडिंग ऑर्डर लगा के आप छोड़ सकते हो। crypto की ट्रेडिंग के अंदर एक इशू है, छोटा सा मसला ये है बाइनांस के वगैरह पे कि जब भी आप कोई पेंडिंग ऑर्डर लगाते हो तो वो आपकी मनी जो है वो स्टक कर लेते हैं। ये गलत है, ये नहीं होना चाहिए। फॉरेक्स में पेंडिंग ऑर्डर पेंडिंग ऑर्डर ही रहता है, वो उसका आपका पैसों से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो ये गलत बात है। इसलिए मैं फॉरेक्स पे ट्रेडिंग रिकमेंड करता हूँ बनिस्बत के बाइनांस पे या किसी एक्सचेंज पे ट्रेडिंग के। शीबा कॉइन, शीबा कॉइन जहाँ से हमने बाय किया हुआ था उसमें तो प्रॉफिट में ही है, आ, लेकिन लेकिन क्या, लेकिन अभी इसका बाइंग का टाइम आया नहीं है मेरे ख्याल से सही, और इसको थोड़ा सा एक और जंप नीचे की तरफ लगाना चाहिए, जो अपनी स्पाइक है उसको रिकवरी देनी चाहिए इसको। तो इसका भी एक पेंडिंग ऑर्डर यहाँ पे हम रख लेते हैं। लेट्स सी कब हमें मार्केट मौका देगी और कब हम ये लेंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जो हमने एक इसका, मैं इसको येलो कलर कर देता हूँ ताकि आपको नजर आए, सपोर्ट लेवल क्रिएट किया हुआ, मार्केट उसी सपोर्ट लेवल के ऊपर ही है अभी तक, और अब अभी तक मार्केट उसको ब्रेक नहीं कर पाई, ये अच्छी बात है। ओके जी, सोलाना चेक कर लेते हैं, मरे पड़े हुए हैं जनाब, अभी इनका कोई फ्यूचर नहीं है, अभी इसका पेंडिंग ऑर्डर नहीं हिट हो सका, कितना अरसा हो गया, ठीक है, इसको लगा रहने देते हैं। T R X one of my other favourite coin, लेकिन उसको मैंने बाय का रिकमेंडेशन 0.29 से दी थी, तो लेकिन उस एरिया में अभी तक ये आया नहीं है, तो उसका भी हम वेट करेंगे मजीद। एनीहो आ जाते हैं वापस हम अपने मेजर कॉइन यानी कि बीटीसी और ethereum के ऊपर। ethereum आने वाले दिनों में हमें अच्छा चांस दे सकता है बाइंग का, तो ethereum के लिए रेडी रहिएगा और आई होप आप इसके ट्रेडिंग से कुछ अर्न कर रहे होंगे इंशाल्लाह। सो माय डियर फ्रेंड, आज का crypto का एनालिसिस आपको कैसा लगा? लेकिन मैं जाने से पहले आपको कुछ कॉइन्स की सजेशन दे देता हूँ जो रिसेंटली एडेड हुए हैं। रिसेंटली एडेड होने वाले तीनों कॉइन बेकार हैं, इनके अंदर इन्वेस्ट ना कीजिएगा क्योंकि ये तीनों ही मेरी नज़र में महंगे हैं। हो हैं तो रिसेंटली एडेड, बट ये तीनों ही महंगे हैं। अगर आपने आ, कुछ कॉइन बाय करने हैं अपने पोर्टफोलियो में नए कॉइन, तो उनमें जो सबसे अच्छा कॉइन है जो मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूँ वो ये है। मैंने पहले भी ये सजेस्ट किया हुआ है शायद, आ, ये वाला, और ये टेरा क्लासिक ये वाला, और एक दो और कॉइन है उनके बारे में भी देख लेते हैं। आ, ये bitcoin टोरेंट, तो इसको भी देखा जा सकता है, ये सस्ता कॉइन है, लेकिन फिलहाल तो ये जैसे ही बीटीसी अप साइड पे आएगा ये भी ऊपर आना स्टार्ट हो जाएगा। एनी हो बीटीसी के और ethereum के वीकली एनालिसिस आपको कैसे लगे इसके बारे में अपना फीडबैक दें और वीडियो मुझे अपनी अगली वीडियो तक लिए इजाज़त दें। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मैं आपके साथ आ, कुछ नए सरप्राइजेस के साथ हाजिर होऊंगा। तो अपनी दुआ में याद रखें, इंशाल्लाह अगली वीडियो तक लिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।